दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में एक ऐसे अमेजिंग एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा जिससे कि आप ये सब जो आप देख रहे हैं home screen, ये सब सेटअप, ये सब आप बड़े ही आसानी से अपने फ़ोन में कर सकते हैं। तो कैसे, तो आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना होगा। सो नमस्कार दोस्तों, मैं राजाराम प्रसाद और आप देख रहे हैं sikhe all in Hindi.
Damn. Uh. Yeah.
जैसा कि अभी आप देख सकते हैं ये मेरा स्क्रीन एकदम नॉर्मल है और आपका भी कुछ ऐसा ही होगा, लेकिन आप चाहते होंगे मेरी तरह कि मेरा भी कुछ नया नया हर एक पर डे मैं नया नया कस्टमाइजेशन करूं अपने फ़ोन में। तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा ही सॉल्यूशन लेके आया हूं। यस, यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ये सारे के सारे home screen का सेटअप है और आप इसे वन क्लिक अगर आप चाहें इसे सेटअप करना तो यहाँ पे आपको सारे के सारे जो कुछ भी इसमें यूज किया है, फॉर एग्जांपल ये वाला ले लीजिए, इसमें जो कुछ भी यूज किया गया है जैसे कि वॉलपेपर, आइकन, लॉन्चर और क्या क्या इसमें यूज किया गया है, वॉलपेपर क्या यूज किया गया है, लॉन्चर कौन सा यूज किया गया है, आइकन कौन सा यूज किया गया है, विजिट कौन सा यूज किया गया है, तो ये सब जो है वो आपको यहाँ पे डाउनलोड लिंक दिया हुआ है, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं और कुछ कुछ का नाम दिया हुआ है, तो ये सब आप बड़े ही आसानी से कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एक वॉलपेपर आपको सेट करके दिखा देता हूँ। तो ये महादेव का वॉलपेपर है और मैं इसे डायरेक्ट आपको सेट करके wallpaper as a home screen मैं आपको सेट करके दिखा देता हूँ। तो ये रहा मेरा सेटेड home screen में आपका वॉलपेपर। तो इसी तरीके से आप ये सब भी कर सकते हैं और बड़े ही आराम से आप ये सब को कर सकते हैं। यहाँ पे आपको वॉलपेपर का कैटेगरी मिल जाता है और यहाँ पे आप इस तरीके से इन सभी वॉलपेपर को चूज करके आप कोई भी पर डे यहाँ पे आप नया नया वॉलपेपर चेंज कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन मिलता है, वो है रिंगटोन का। अगर आप चाहते हैं लेटेस्ट रिंगटोन यूज करना और नोटिफिकेशन का टोन चेंज करना डेली पर डे, तो आप ये सब बड़े ही आसानी से कर सकते हैं और यहाँ पे आप प्ले करके भी इन सभी को चेक कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप इस ऐप को डाउनलोड करना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जहां से आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care, till then and goodbye.